नमस्कार स्वागत आप सभी का वीके नियूज में और मैं हूँ आपके साथ एपिका पांडे हमारा देश भारत सालों साल अंग्रेजों का गुलाम रहा यकीनन अंग्रेजी हुकूमत के कई किस्से आपके रोंग्टे खड़े कर देते होंगे उस दौर में कई भारतियों को गुलामी की वेडियो में जकर रखा गया था लेकिन अब वो दौर खत्म हो चुका है दौर नय भारत का है हाल ही में आपको याद होगा कि दुनिया की अर्थिविस्था के मामले में भारत पांचवे स्थान पर आ गया और उसने उस देश को पीछे छोड़ा जिसने कई बरसों तक देश पर राज किया था यानि ब्रिटेंड दोस्तों आपको वो बूवी भी याद होगी लगान जिसमें कैसे भारती गेंदबाजों को बेजज़त किया गया था लेकिन उनके ही गेम में कैसे इंग्लिश खिलाडी फसे थे कुछ ऐसा ही अब हुआ लेकिन ये मूवी नहीं बिल्कुल सच है भारती खिलाडीयों ने अंग्रेजों के ऐसे छक्के छुड़ाए हैं क्यूंकि आँखों से आंसु आ गया ये सब हुआ है क्रिकेट के मक्का कहे जाने वाले लौड्स के मैदान पर दरसल हुआ यूँ कि सोशल मीडिया पर इंग्लेंड बल्लिबाज यानि चारली को भारती गेद बास दीप्ती ने नौन स्ट्राइकर छोड़ से गिल्ली उड़ा कर आउट कर दिया और भारत को शांदार जीत भी दिलाई चारली ही वो खिलाडी थी जो इंग्लिस टीम की लाज बचाने के लिए लड़ रही थी यानि टीम को क्लीन स्ट्राइब से बचाना चाहती थी लेकिन दीप्ती की चतुराई से इंग्लिस टीम भौचक्ती रह गई और अपने बनाए नियम यानी MCC Law 41.1 के तहर चारली को रोते हुए पवेलियन वापस लोटना पड़ा ये वाक्या सोशल मीडिया पर छा गया है दीप्ती का यंदा सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है कई तरह के कॉमेंट ट्वीटर पर चल रहे हैं तो वहीं लॉड्स के मैदान पर इंग्लैंड बल्ले बाद चारली के रोने पर और ड्रेसिंग रूम में इंग्लिस टीम के खिलाडियों के कई रियक्शन पर मीम्स भी बन रहे हैं बहराल आप इन तस्वीरों पर क्या कहेंगे कमेंट करके जरूर बताइएगा देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के देख चे रहे हैं वीके निउस